नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ खाड़ी और चैनल। Bharat के कितने खाड़ियाँ हैं, कितने चैनल्स हैं, वो आज इस वीडियो के बाद आप एकदम से रट जाएंगे, एकदम से समझ जाएंगे। कितनी खाड़ियाँ Bharat में पाई जाती हैं, खाड़ी होता क्या है। अगर हम इसको इंग्लिश में बोलें तो बे और gulf, इंग्लिश में इसको कहते हैं हम बे ऑफ बंगाल, जैसे हम यहाँ पर कहते हैं, और गुजरात के पास खंबात की खाड़ी और कच्छ की खाड़ी जो है उसको हम क्या कहते हैं, gulf कहते हैं। दोनों में क्या डिफरेंस होता है, बे क्या होता है और gulf क्या होता है, वो भी मैं आज इस वीडियो के दौरान आपको बताने वाला हूँ। चैनल क्या होता है वो भी मैं आपको आज आप बताने वाला हूँ इस वीडियो के दौरान। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि खाड़ी क्या होता है और gulf क्या होता है। देखिए ये वाले जो हमारी पिक्चर है, सबसे पहले ये फर्स्ट वाली, आप इस पर नज़र ले जाइए अपनी। ये यहाँ पर जो दिया गया है एक्सप्लेनेशन, इसको पढ़ने से पहले आप सबसे पहले यहाँ नज़र लेके जाइए अपनी, ठीक है। ये इंडिया का मैप है और इंडिया के मैप के इंडिया के मैप में यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन है जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये वाला पोर्शन, इसको हम कहते हैं क्या, बे ऑफ बंगाल। ये है हमारा बे ऑफ बंगाल। इसको हम क्यों बे कहते हैं? इसको हम इसलिए बे कहते हैं, यानी बे क्या होता है, बे ऐसा एक आकृति होती है, समंदर का वह हिस्सा, समंदर का वह हिस्सा जो तीन तरफ से, जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है। समंदर का वह हिस्सा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होगा, यानी ये देखो तीन तरफ से पानी से घिरा होगा और ये जो एरिया है ये बिल्कुल क्लियर होगा, समंदर की तरफ मिला हुआ होगा। इसको हम कहते हैं बे। जैसे बे ऑफ बंगाल को आप देख लीजिए, right from the Myanmar, West Bengal, Orissa और उसके बाद के जो स्टेट्स हैं तमिलनाडु, ये सब मिलाते हुए हमारा क्या बनता है, ये कोस्टल लाइन बनती है। और ये coastal line bay of Bengal की लाइन को भी, बे ऑफ बंगाल की जो हमारी थल से थल सीमा है उसको डिफाइन करती है, ठीक है। तो ये जो हिस्सा है इसका, ये तो क्या है, तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ, और ये जो हिस्सा है इस तरफ का ये है खुला हुआ बिल्कुल, यानी यहाँ पर समंदर है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, समंदर है। तो बे क्या होता है, बे समंदर का वो हिस्सा जो तीन तरफ से ज़मीन से घिरा हो और एक तरफ से खुला हो, यानी समंदर के साथ मिला हो, उसको हम क्या कहते हैं, बे कहते हैं। बे अमूमन क्या होता है, छोटी होती है। बे बनती कैसे है, बे बनती है समंदर की जो लहरें हैं जब वो आकर, समंदर की लहरें जब आकर तट या ज़मीन से टकराती हैं ठीक है, तट से टकराती हैं तो जो तट होता है, जो ज़मीन होती है, उसको काट काट कर, उसको काट काट कर एक इस प्रकार की आकृति बना देती है, जिससे वहाँ पर क्या होता है, पानी जमा हो जाता है, ठीक है। और ये बहुत लंबा प्रोसेस होता है, बहुत लंबे प्रोसेस के बाद ये चीज़ें बनती है। तो ये तो होता है बे। अब मैं आपको बताऊंगा कि gulf क्या होता है। देखिए यहाँ पर आप नज़र ले जाइए अपनी, ये एक पोर्शन आप देख रहे हैं और ये एक पोर्शन आप देख रहे हैं और ये और ये वाला भी पोर्शन आप देख रहे हैं। ये है gulf ऑफ एडन। क्या है ये? Gulf of Aden, A D E N, Aden. ये है हमारा रेड सी, ठीक है, ये है हमारा रेड सी। ओके, अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि gulf क्या होता है, ठीक है, gulf क्या होता है। बे मैंने आपको समझा दिया कि बे क्या होता है, बे ये मैंने आपको अभी समझाया कि क्या होता है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि gulf क्या होता है। देखिए, gulf होता है यानी समंदर का वो हिस्सा, समंदर का वो हिस्सा जो बे से थोड़ा ज़्यादा डीपर होता है, ज़्यादा गहरा होता है, और जिसकी आकृति कैसे बनती है यहाँ पर, तो यानी बे की जो आकृति है वो कैसे बनती है, समंदर की लहरों से मिट्टी को काट काट कर एक तट बना दिया जाता है जिसको हम बे कहते हैं, ठीक है। वो तीन तरफ से ज़मीन से घिरा होता है। लेकिन gulf कैसे बनती है? gulf बनती है टेक्टोनिक प्लेट्स के आपस में घर्षण से, ठीक है। इस प्रकार का एक आकृति बन जाती है समंदर की, इस प्रकार की एक आकृति बन जाती है जो एक नैरो होती है, बहुत ज़्यादा संकीर्ण भी होती है, और ये क्या होती है, बंद भी हो सकती है और खुली भी हो सकती है, ठीक है। बंद कैसे? जैसे जिस प्रकार से हमारी जो बे है वो क्या होती है, एक तरफ तीन तरफ से बंद होती है और एक तरफ से खुली होती है। लेकिन जो gulf है, gulf क्या होता है, एक नैरो पैसेज होता है वाटर का, पानी का एक नैरो पैसेज होता है। और ये, ये वाला जो हमारा थल है और ये वाला जो हमारा थल है, ज़मीन है, इनके दोनों के आपस में टूटने से, ठीक है, इनके मान लो आ, ये एक पोर्शन है ज़मीन का, ठीक है, अगर मैं इसको यहाँ से दो भागों में डिवाइड कर दूँ, एक पोर्शन ये हो गया, एक पोर्शन ये हो गया, तो बीच में क्या भर जाएगा, पानी भर जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसके चारों तरफ क्या है, पानी है, ठीक है। जब ये बीच में से टूटेगा तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, पानी हो जाएगा, ठीक है। तो इसी हिस्से को हम क्या कहते हैं, gulf कहते हैं। इसी हिस्से को हम क्या कहते हैं, gulf कहते हैं। और ये कैसे बनता है, ये टेक्टोनिक प्लेट्स के मूवमेंट से बनता है, ठीक है। ये समंदर की लहरों से, ठीक है, समंदर के घर्षण से ये बनी हुई आकृति नहीं है, ये टेक्टोनिक प्लेट के आकर्षण, टेक्टोनिक प्लेट के घर्षण से, टूटने से बनी हुई आकृति है। इसको हम कहते हैं gulf. और कौन-कौन सी gulf है, देखिए हमारे जो आसपास है वो कौन-कौन सी gulf है, ये है gulf ऑफ एडन, ठीक है, gulf ऑफ एडन, यहाँ पर लिखा भी होगा, यस ये रहा gulf ऑफ एडन, ये जो येलो येलो एरो आपको दिख रहा है ये है gulf ऑफ एडन। उसके बाद ये वाला जो है ये क्या है, gulf of Persian, Persian gulf है ये, इसको क्या नाम दिया गया है, पर्शियन gulf. और एक gulf ये भी है gulf ऑफ ओमान, ठीक है, ओमान।
gulf of Oman ये रही। और ये जो आपको वाइट वाइट एरो दिख रहा है ना, ये ये क्या है? थाईलैंड, gulf ऑफ थाईलैंड, ठीक है, gulf ऑफ थाईलैंड। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपको बताया कि gulf क्या होता है और bay क्या होता है, ठीक है। आप इसको यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं, जैसे खाड़ी समुद्री पानी के ऐसे जलाशय को कहते हैं। खाड़ी समुद्री, यानी ये जो किसकी बात कर रहा है, ये bay की बात कर रहा है। समुद्री पानी के ऐसे जलाशय को कहते हैं जो किसी किसी और से सागर या महासागर से तो जुड़ी हो, ठीक है, यानी इधर से तो ये सागर से महासागर से जुड़ी है, लेकिन तीन तरफ से, ठीक है, लेकिन जिसके इर्द गिर्द काफ़ी हद तक धरती का घेरा हो, ठीक है, जैसे ये आप देख रहे हो, ये एक तरफ से तो पानी से जुड़ी हुई है, समंदर से महासागर से जुड़ी है, लेकिन इसके बाकी तरफ, बाकी तरफ यानी तीन तरफ क्या होगा, आपको ज़मीन मिलेगी, धरती मिलेगी, ठीक है। तो उसी प्रकार से, उसी प्रकार से आप पढ़िए gulf को। gulf क्या है? A gulf is a large inlet from the ocean. Gulf क्या है? एक बहुत बड़ा पानी से, पानी है, पानी का हिस्सा है, समंदर से जुड़ा है, हुआ है, इनटू द लैंड मास, ठीक है, लैंड मास के बीचों बीच होता है। Typically with a narrower opening than a bay, ठीक है, इसका जो ओपनिंग होता है नैरो होता है, जैसे ये रेड सी है यहाँ पर, और रेड सी के होते हुए फिर यहाँ पर क्या आता है, gulf ऑफ एडन आता है। उसी प्रकार से ये gulf ऑफ ओमान है, और यहाँ से होते हुए हम कहाँ पहुँचेंगे, gulf ऑफ पर्शियन gulf में हम पहुँच जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको बताया कि gulf क्या होता है और bay क्या होता है। अब हम चलते हैं अपनी मेन स्लाइड के ऊपर, ठीक है। हमारे पास कौन कौन सी है इंडिया में, कौन कौन सी खाड़ी है, कौन कौन सी gulf है, कौन सी bay है। bay तो केवल एक ही है, बे ऑफ बंगाल हम जिसको कहते हैं, ये वाली है बे ऑफ बंगाल, ठीक है, इसको हम कहते हैं बे ऑफ बंगाल। उसके बाद हम यहाँ पर देखिए पाक स्ट्रेट क्या है। पाक स्ट्रेट किस किस के बीच में, इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक छोटा सा, ठीक है, स्ट्रेट एक्चुअल में क्या होता है, स्ट्रेट और चैनल क्या होते हैं। स्ट्रेट और चैनल होते हैं कि दो भूमि के बीच में से, ठीक है, जब संकरा रास्ता बन जाता है पानी का, पानी का संकरा रास्ता बन जाता है, ठीक है, जैसे ये वाला रास्ता बना हुआ है पानी का, इधर भी भूमि है यानी इधर भी ज़मीन है और इधर भी ज़मीन है, इसके बीच में से पानी का ये संकरा रास्ता बन जाता है, इसी को हम क्या कहेंगे, ये जो नाम दिया है इसको हम कहते हैं पाक स्ट्रेट, ठीक है, पाक जल डमरू मध्य यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद देखिए क्या है, कच्छ की खाड़ी। कच्छ की खाड़ी कहाँ पर है, ये रही कच्छ की खाड़ी, ये गुजरात है यहाँ पर, ये जो आप पोर्शन देख रहे हो ये, ये क्या है, पूरा गुजरात है, ठीक है। तो गुजरात के ये जो कटा छटा एरिया है ना हमारा, ये कटा छटा एरिया में से जो ऊपर वाला एरिया है इसको हम कहते हैं कच्छ की खाड़ी, और नीचे वाला जो एरिया है इसको हम कहते हैं खंबात की खाड़ी, ठीक है। खंबात की खाड़ी में ही, खंबात की खाड़ी में ही नर्मदा और नर्मदा और नर्मदा रिवर आकर क्या गिरती है, किसमें, खंबात की खाड़ी में नर्मदा रिवर आकर गिरती है।
ओके, तो अब मैं आपको बताता हूँ क्या खंबात की खाड़ी हो गया हमारा, कच्छ की खाड़ी हो गया, मन्नार की खाड़ी। मन्नार की खाड़ी कहाँ पर है? मन्नार की खाड़ी है यहाँ पर, ठीक है। एक तो मैंने आपको बताया पाक स्ट्रेट, पाक स्ट्रेट तो एक संकरा जल का रास्ता है किस किस के, श्रीलंका के और इंडिया के बीच में। और यहीं पर भी क्या है, मन्नार की खाड़ी भी यहीं पर पाई जाती है, ठीक है। मन्नार की खाड़ी भी यहीं पर है। पाक स्ट्रेट और मन्नार की खाड़ी श्रीलंका और इंडिया के बीच में है, ठीक है। कच्छ की खाड़ी कहाँ पर है? गुजरात में। और खंबात की खाड़ी भी कहाँ पर है? गुजरात में। और बे ऑफ बंगाल मैंने आपको बता ही दिया। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि चैनल क्या होता है। अभी तक हमने पढ़ा कि gulf क्या होता है और bay क्या होता है, ठीक है। हमारे पास यानी इंडिया में कौन-कौन सी खाड़ियाँ हैं वो मैंने आपको बताया। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि चैनल क्या होता है। देखिए, देखिए इंडिया में, इंडिया जो है ना, इंडिया कुछ अक्षांशों और देशांतरों के मध्य बटा हुआ है, ठीक है। अक्षांशों और देशांतरों के मध्य बटा हुआ है इंडिया। तो उसी प्रकार से जितने डिग्री पर, जितने डिग्री पर यानी जितने अक्षांश पर कोई रेखा होती है, ठीक है, जैसे यहाँ पर ये टेन डिग्री अक्षांश की रेखा है, ठीक है, दस डिग्री अक्षांश की रेखा है, और ये किस किस के मध्य स्थित है? ये स्थित है हमारे कार निकोबार, ठीक है, कार निकोबार और लिटिल अंडमान के मध्य। ये किस किस के मध्य स्थित है? हमारे कार निकोबार और लिटिल अंडमान। ये, ये जो यहाँ पर आप गोल गोल देख रहे हो ना, ये क्या है हमारा अंडमान निकोबार, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, ठीक है। कौन कौन से आइलैंड है देखिए, अंडमान निकोबार आइलैंड भी कई छोटे छोटे आइलैंड्स में बटे हुए हैं। जैसे ये जो सबसे ऊपर आप हिस्सा देख रहे हो ना, ये, ये क्या है? ये नॉर्थ अंडमान है, ठीक है। उसके बाद ये क्या है? ये मिडिल अंडमान है। उसके बाद में ये साउथ अंडमान है और ये लिटिल अंडमान है, ठीक है। तो ये हो गया क्या? लिटिल अंडमान और लिटिल अंडमान और ये क्या है? कार निकोबार, ठीक है। कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में दस डिग्री चैनल पाया जाता है। दस डिग्री चैनल क्या है, इसका क्या काम क्या है? यानी चैनल क्या होता है, दो छोटे द्वीपों के बीच में से या दो छोटी या दो भूमिगत स्थलों के बीच में से छोटा संकरा रास्ता होता है जल का, पानी का, ठीक है। इसके बीच में से आप यहाँ से होकर गुजर सकते हैं, शिप ले जा सकते हैं, जहाज़ को ले जा सकते हैं। और ये यहाँ से होकर, यहाँ से होकर कहाँ जाता है, ठीक है, ये यहाँ से होकर हम कहाँ जा सकते हैं, इंडोनेशिया जा सकते हैं। उसी प्रकार से दस डिग्री चैनल हो गया किस किस के, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में। उसी प्रकार से एट डिग्री चैनल और नाइन डिग्री चैनल भी पाए जाते हैं। एट डिग्री चैनल मिनिकॉय, ये क्या है, मिनिकॉय। मिनिकॉय हमारा इंडिया का ही एक हिस्सा है। तो मिनिकॉय और मालदीव, मालदीव एक कंट्री है, तो मिनिकॉय और मालदीव के बीच में से होके गुजरता है ये एट डिग्री चैनल।
उसी प्रकार क्या है nine degree channel. Nine degree channel Lakshadweep, Lakshadweep जो हमारा एक यूनियन टेरिटरी है, और मिनिकॉय, ठीक है, लक्षद्वीप का ही पार्ट है मिनिकॉय। तो लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच में से होकर गुजरता है क्या, नाइन डिग्री चैनल। और अभी मैंने आपको बताया चैनल क्या होता है। चैनल एक जल का, पानी का संकरा रास्ता होता है, दो भूमिगत स्थलों के बीच में से होकर गुजरता है। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने आज आज आपको अब बताया है कि खाड़ी क्या होता है, चैनल क्या होता है, बे किसको कहते हैं और gulf किसको कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये लेक्चर तो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, आपको पसंद आया होगा, ठीक है। अगर आपको पसंद आया है तो आप दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार से हम और भी लेक्चर्स लाते रहें जो फैक्ट्स से रिलेटेड हैं, ठीक है, जिसके अंदर ज्योग्राफिकल फैक्ट्स, साइंस फैक्ट्स, अलग-अलग प्रकार के अगर फैक्ट्स आप चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आज के इस लेक्चर में फ़िलहाल तो इतना ही है, अगले लेक्चर का इंतज़ार कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।